शहीद भगत सिंह जयंती पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शहीद भगत सिंह शाखा द्वारा गाँव बनावाली में रक्तदान शिविर आयोजित। शहीद भगत सिंह के जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शहीद भगत सिंह शाखा बनावाली द्वारा मंगलवार को गाँव बनावाली में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान संघ स्वयंसेवकों का द्वारा यहाँ रक्तदान शिविर के साथ साथ सहभोज का भी आयोजन किया गया। इसके अतिरिक्त गाँव के सर्वश्रेष्ठ छात्र व छात्राओं को व समाज सेवी के रूप में गाँव के ही उत्कृष्ट कार्य करने वाले कृष्ण कुमार एडीओ व मदन पाल पशु चिकित्सक को भी सम्मानित किया गया। इस दौरान सरकारी स्कूल प्रधानाचार्य कुलबीर, आदर्श पब्लिक स्कूल से श्रवण कुमार, शांति महक पब्लिक स्कूल से कृष्ण कुमार व संघ शाखा के स्वयंसेवक साथी व गाँव के गणमान्य सदस्य उपस्थित रहे। रेड क्रॉस सोसाइटी फतेहाबाद से नवीन के नेतृत्व में आई टीम ने चिकित्सा सेवा प्रदान कर सराहनीय योगदान दिया। कैंप में 32 यूनिट रक्तदान एकत्रित किया गया। इस अवसर पर अनेक लोग उपस्थित रहे। राजकीय महाविद्यालय भट्टूकला में शहीद भगत सिंह के जन्मदिन पर पेंटिंग प्रतियोगिता आयोजित। राजकीय महाविद्यालय भट्टूकला में शहीद भगत सिंह के जन्मदिन पर मंगलवार को पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यार्थियों ने अपनी छिपी हुई प्रतिभा को इन पेंटिंग के माध्यम से दर्शाया। प्राचार्य डॉक्टर सुदेश गुप्ता ने विद्यार्थियों को भगत सिंह के जीवन के बारे में संक्षिप्त रूप से जानकारी दी और उनके जीवन से प्रेरणा लेने के लिए प्रोत्साहित किया। इस प्रतियोगिता का आयोजन रक्षा अध्ययन विभाग के द्वारा किया गया। प्रतियोगिता में प्रथम स्थान ओमवती बीए द्वितीय वर्ष, द्वितीय स्थान सपना बीए द्वितीय वर्ष व तृतीय स्थान वंदना बीए तृतीय वर्ष ने प्राप्त किया। इस प्रतियोगिता में निर्णायक मंडल की भूमिका डॉक्टर रविंद्र कुमार, डॉक्टर राजाराम व सीताराम ने निभाई। रक्षा अध्ययन के प्रवक्ता अनिल ने विद्यार्थियों को देश की रक्षा व राष्ट्रीय एकता के लिए प्रेरित किया। इस अवसर पर अनिल कुमार, हरीश कुमार, राजेश कुमार, अमित कुमार, विजय कुमार, दिलसुख सहित अनेक स्टाफ सदस्य उपस्थित रहे। श्री हनुमान रामलीला क्लब भट्टू मंडी द्वारा रामलीला मंचन हुआ शुरू। श्री हनुमान रामलीला क्लब भट्टू मंडी द्वारा सोमवार रात्रि से रामलीला मंचन शुरू हुआ। मंगलवार को जानकारी देते हुए क्लब के प्रधान मनोज गोयल ने बताया कि पहले दिन नारद मोह की लीला का मंचन किया गया। रामलीला का शुभारंभ मंदिर के पुजारी द्वारा पूजा करवाकर और रिबन काटकर किया गया। पहले दिन की लीला में नारद गोपाल जमालिया, विष्णु नरेश गोयल, कालदेव, चिराग गर्ग, रावण, सेंधा, ब्रह्मा जी, मदन गोपाल ये कुछ पात्र रहे। इस अवसर पर क्लब के संस्थापक बंसीलाल बिढ़ासरा, क्लब प्रधान मनोज गोयल, सचिव दीपक बिढ़ासरा, कैशियर अंकित लोहिया, डायरेक्टर रामानंद बंसल, रमेश सोलंकी, राजेश गोयल, गुट्टू खत्री, बिट्टू गर्ग सहित अनेक सदस्य उपस्थित रहे। मंगलवार को दूसरे दिन की लीला का मुख्य दृश्य भगवान राम का जन्म होगा, जिसको लेकर जबरदस्त जबरदस्त तैयारियां की गई हैं। भट्टू कलां स्वास्थ्य केंद्र से नेशनल मोबाइल मेडिकल यूनिट रवाना, मिलेगी घर घर चिकित्सा सेवा। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भट्टू कलां से मंगलवार को नेशनल मोबाइल मेडिकल यूनिट रवाना कर डॉक्टर सुजाता बंसल ने कहा कि अब हर घर चिकित्सा सुविधा मिलेगी। सरकार लोगों को सरकारी अस्पतालों में बेहतर इलाज देने के लिए लगातार प्रयासरत है। इसके लिए सरकार स्वास्थ्य सुविधाओं में लगातार बढ़ोतरी कर रही है। यह बात सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सुजाता बंसल ने नेशनल मोबाइल मेडिकल यूनिट रवाना करते हुए कही। उन्होंने कहा कि उनका मुख्य उद्देश्य लोगों को स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ उनके घर तक पहुंचाना है, ताकि कोई व्यक्ति इलाज से वंचित न रहे। इसी उद्देश्य से स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा नेशनल हेल्थ मिशन के तहत मोबाइल मेडिकल यूनिट एंबुलेंस के माध्यम से स्लम एरिया के लोगों, ईंट भट्टों पर काम करने वाले श्रमिक या बेघर प्रवासियों की टीम में प्रवासियों को ये सेवाएं देंगी। इस टीम में शामिल सीएचओ प्रदीप सुथार, सीएचओ संजना रानी के साथ हरजीत कौर द्वारा चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ दिया जा रहा है। नेशनल मोबाइल मेडिकल यूनिट द्वारा जरूरतमंद लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण करने के साथ साथ उन्हें मुफ्त में दवा भी उपलब्ध करवाई गई।